तो चलिए आज मैं फिर से आपके साथ केक की रेष्पी बताने वाली हूँ तो इधर मैं एक कफ ले लूँगी मैदा, हाफ कफ ले लूँगी बारिक वाली सूजी, और हाफ ही कफ ले लेंगे शक्कर, और ये कोको पाउडर ले ले लेंगे, दो से तीन स्पून, और ये दो स् चुटकी बहर डाल देंगे नमक और इधर डाल देते हैं मीठा सोड़ा और बेकिंग सोड़ा मतलब बेकिंग पाउडर और इसमें हम दूद भी डालके मिक्स करके इसको पीस लेंगे ग्राइंड कर लेंगे तो वो मैं दिखाई नहीं मतलब दिखनी पाया कैमरा ओफ था तो मुझे ध्यान नहीं आया और यह एक मैं ग्लास का बाउल ले लेती हूं उसमें मैं तेल से ग्रीस कर ली थी और यह बैटर पूरा डाल दूँगी इसको थोड़ा टैप कर देते हैं और इधर हमारा कढ़ाई नहीं गरम हो गया है तो इसमें हम लग देते हैं और 30-35 क हम टीम दे 7 बहुर्त में चेक करेंगे फिर उसका पखेगा को ए है को तो थीयों समीनुट बाद हम चेक कर लेंगे एक बारL का आशिता फिर उह मैसे ढंग देते हैं अर गैस फुट य५िस अजम धीमाल eh हम पकाएंगे तो जब तक इधर हम बना लेते हैं एक केक को मॉस्टर करने के लिए तो ये मैं एक छोटा पैकिट ले लिए हूँ कॉफी का पाउडर और ये दो से तीन इस्पून ले लेंगे सककर और इसमें हम गरम पानी डालके इसको घोल के रख देंगे साइड में तो आप इधर सककर और पानी बस भी ले सकते हो इसे क्या होगा मैं अपने केक में डालेंगे न तो बहुत ही अच्छा सॉफ्ट रहेगा और मॉस्जर रहेगा वो तो हम केक एक बार चेक कर लेते हैं तो मैं 30 मिनट में एक बार चेक की थी तो थोड़ा कच्छा लग रहा था मुझे फिर उसके बाद मैं 5 मिनट के लिए और पकाई थी तो करीबन 35 मिनट में हमारा जो केक है वो पक गया है तो इसको हम निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे थोड़ा देर के लिए तो ऐसे थोड़ा सा नाइफ से हम साइड पे निकाल लेंगे और एक हम इधर ले लेंगे ऐसा fog या जो भी कुछ ऐसा तो ऐसा हम कर देंगे इससे क्या होगा कि जो हम शुगर का और कॉफी का पानी बनाए हैं वो डालेंगे तो बहुत ही अच्छे से नीचे तक चला जाएगा और जो हमारा केक है इस्पॉंज वो बहुत ही soft रहेगा तो यह हम पूरा हम इसमें डाल देंगे तो अभी केक हलका गरम है हमारा तो अब देख रहें कितने अच्छे से जा रहा बहुत ही soft केक बना हुआ है यह देखिए अब इसको फ्रीज में हम रख देंगे जिससे ठंडा हो जाए थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ही हम इसमें क्रीम डालेंगे वरना यह मेल्ट हो जाएगा पूरा तो पूरी क्रीम हम इसमें डाल देते हैं और ऐसे फैला देंगे तो यह देखिए अब इधर मैं ले लेती हूँ थोड़ा सा ऐसा ब्रेश वाला इश्पून जो होता है वो और ऐसे इससे बराबर कर दूँगी पूरा और इसमें हम उपर से गानिस कर देंगे इसमें हम चोको चिपस से कर देंगे गानिस इसको हम वापस रख देंगे फ्रीज में थोड़ा ठंडा होने के लिए फिर उसके बाद हम कट कर रहे हैं अब तो आप देख रहे हो कितना सॉफ्ट है हमारा केक कट करने से ही पता चल रहा है कितना सॉफ्ट बना हुआ है आप इसको मतलब बर्डे में भी इसको सर्फ कर सकते हो मतलब इसको निकाल लो इससे और उपर से क्रीम लगाके ये इधर फिर मेरा कैमरा ओफ हो गया था निकालते टाइम कभी तो मैं नहीं दिखा पाई हूँ और मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना हुआ था और बहुत ही टेस्टी लग रहा था ये तो आप इसको जरूर ट्राय करना ये देखे कट करने से ही पता चल रहा है कितना अच्छा बना हुआ है और जो इसमें हम कॉफी वाला पानी डाले थे उससे भी बहुत सॉफ्ट था ये तो ये देखिए तो आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करना शेयर करना मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करना ओके फ्रेंड्स पार टेक कियर